Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर आज हम आपके लिए एक और यूनिक रेसिपी लेकर आए हैं। आज हम बनाएंगे आसान सी रेसिपी के साथ शानदार aloo ka bharta। तो चलिए शुरू करते हैं। aloo ka bharta बनाने के लिए सबसे पहले हम इसका एक सीक्रेट मसाला तैयार करेंगे। इसलिए हमने यहाँ पर लिया है एक टीस्पून साबुत जीरा, एक टीस्पून साबुत काली मिर्च, ढाई टीस्पून साबुत धनिया और आठ सूखी लाल मिर्च। इन सारी चीज़ों को हम पैन में लो फ्लेम पर ड्राई रोस्ट करेंगे। तो लगातार चलाते हुए दो मिनट तक हम इनको रोस्ट कर लेंगे। तो इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हमने लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए रोस्ट कर लिया। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और रूम टेम्परेचर पर इन्हें अच्छे से ठंडा करने के बाद मिक्सी जार में ग्राइंड करके इसका फाइन पाउडर बना लेंगे। इसी के साथ हमने यहाँ पर भरते के लिए एक किलो उबले हुए आलू लिए हैं। इन आलू को हम मैश कर लेंगे। तो आलू को मैश करने के बाद हमने जो मसाला बनाकर रखा है इसे इसमें ऐड कर देंगे। इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून अमचूर। आप यहाँ पर अमचूर की जगह दो टीस्पून नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। एक टीस्पून चाट मसाला ऐड करेंगे, एक टीस्पून गरम मसाला और स्वाद अनुसार या फिर डेढ़ टीस्पून नमक। इसी के साथ हमने यहाँ पर दो टीस्पून बारीक कटी हुई हरी मिर्च ली है और ये हरी मिर्च ज़्यादा स्पाइसी नहीं है। और इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हम आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हमने एक पैन में आधा कप तेल गरम कर लिया है। इसमें ऐड कर देंगे एक टीस्पून जीरा। इसी के साथ ऐड करेंगे दो चुटकी हींग और जीरे को तेल में चटकने देंगे। अब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर चार मीडियम साइज़ की प्याज को स्लाइसिस में काट लिया है। मीडियम फ्लेम पर प्याज को तब तक फ्राई करेंगे जब तक इसका कलर थोड़ा सुनहरा ना हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्याज का कलर लाइट गोल्डन होने लगा है। इससे ज़्यादा हम इसे फ्राई नहीं करेंगे। और इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे aloo ka bharta। तो हमने मैश किए हुए आलू में जो सारे मसाले मिलाकर रखे हुए हैं उसे हमने इस स्टेज पर ऐड करना है।
इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लगातार चलाते हुए हम इसे लो फ्लेम पर पाँच से सात मिनट के लिए पका लेंगे। तो देखिए यहाँ पर इस भरते को पकते हुए पाँच मिनट हो चुकी है। जब कुछ समझ में ना आए कि आज क्या बनाया जाए, तब आप इस मज़ेदार से आलू के भरते की रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। यकीन मानिए, जब एक बार आप इस रेसिपी को अपने घर पर ट्राई करेंगे तो बार बार इसे बनाकर खाने को दिल चाहेगा। तो भरता बन चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके इसमें आधा कप जितना हरा धनिया ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। इस रेसिपी को अपने घर पर ट्राई करने के बाद कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस ज़रूर से शेयर कीजिएगा। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। फिर मिलेंगे Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।